शिक्षा विभाग की बागडोर संभालने के बाद kk pathak एक्शन मोड में है। 24 घंटे भी नहीं बीत रहे कि पाठक जी का नया फरमान जारी हो जा रहा है। देखिए, एक बार फिर से kk pathak का नया फरमान आ गया है। अब शिक्षा विभाग के पदाधिकारी और इंजीनियर स्कूलों में टीचर का काम करेंगे। स्कूलों के निरीक्षण में बिहार शिक्षा परियोजना पार्षद के इंजीनियर भी जाते हैं। वे स्कूलों में प्रयोगशाला की स्थिति क्या है इसको भी देखेंगे, साथ ही बच्चों को सिखाएंगे कि प्रयोग कैसे किया जाता है। पूरी खबर क्या है, चलिए हम आपको विस्तार से बताते हैं। दरअसल बिहार के स्कूलों में निरीक्षण को जाने वाले पदाधिकारी वहां के बच्चों को अब पढ़ाएंगे भी। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak ने पदाधिकारियों को निर्देश दिया है और साफ कहा है कि आप सिर्फ निरीक्षण में जाएंगे तो शिक्षकों की उपस्थिति ही नहीं बल्कि वह बच्चों को क्या पढ़ा रहे हैं यह भी देखेंगे। साथ ही एक आधा घंटा आप भी बच्चों को पढ़ाएंगे। इसके साथ ही विभाग के इंजीनियरों को भी छात्र छात्राओं को लैब में पढ़ाने का निर्देश दिया गया है। kk pathak ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से हुई समीक्षा में कहा कि स्कूलों के निरीक्षण से बच्चों और शिक्षकों की उपस्थिति अच्छी हुई है, पर यह भी शिकायत आ रही कि अब भी कुछ स्कूलों में शिक्षक अच्छे ढंग से बच्चों को नहीं पढ़ा रहे हैं, जबकि स्कूलों में बच्चों को गुणवत्तापूर्वक शिक्षा प्राप्त हो इसे सुनिश्चित करना ही हमारी पहली प्राथमिकता है। सारी कवायद का मकसद भी यही है। ऐसे में बच्चों का स्कूलों में पठन पाठन कैसा चल रहा है यह भी निरीक्षण के दौरान पदाधिकारी अध्ययन जरूर करें। kk pathak ने आगे कहा है कि स्कूलों के निरीक्षण में बिहार शिक्षा परियोजना पार्षद के इंजीनियर भी जाते हैं। वे स्कूलों में प्रयोगशाला की स्थिति क्या है इसको देखेंगे, साथ ही बच्चों को सिखाएंगे कि प्रयोग कैसे किया जाता है। आपको बता दें कि इन दिनों kk pathak खुद बिहार के स्कूलों में अचानक पहुंच जा रहे हैं। निरीक्षण के दौरान बड़ी संख्या में शिक्षकों पर कार्रवाई भी कर रहे हैं। विद्यालय का सही तरीके से रखरखाव नहीं करने, आदेश के बावजूद प्रयोगशाला बंद रहने और बिना सूचना के शिक्षकों के गैरहाजिर रहने जैसी लापरवाही पर कई स्कूलों के प्राचार्य समेत सभी शिक्षकों का वेतन रोक दिया गया है। यह कार्रवाई शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak ने औचक निरीक्षण के दौरान किया। patna जिला शिक्षा कार्यालय के अनुसार 2 अगस्त को अपर मुख्य सचिव ने बिहटा के जीसी उच्च माध्यमिक विद्यालय रामबाग और राजकीय त्रिभुवन उच्च माध्यमिक विद्यालय नौबतपुर का औचक निरीक्षण किया था। इस दौरान शिक्षकों और स्कूल प्रशासन की कई लापरवाही पकड़ी गई। जीसी उच्च माध्यमिक विद्यालय में गंदगी फैली थी और प्रयोगशाला भी बंद मिला। इस पर प्रभारी प्राचार्य और सभी शिक्षकों का वेतन रोक दिया गया है। वहीं राजकीय त्रिभुवन उच्च माध्यमिक विद्यालय नौबतपुर में बिना अवकाश लिए कई शिक्षक अनुपस्थित थे। वहीं स्कूल में साफ सफाई भी नहीं दिखी। इस पर स्कूल के 23 कर्मियों के वेतन पर रोक लगा दी गई है। आपको बता दें कि 1 जुलाई से प्रतिदिन स्कूलों का निरीक्षण हो रहा है। औसतन पच्चीस हजार स्कूलों में रोज अफसर जाते हैं। निरीक्षण रिपोर्ट बताती है कि बच्चों की उपस्थिति में काफ़ी सुधार आया है। 2 अगस्त की निरीक्षण रिपोर्ट बताती है कि प्रारंभिक स्कूलों यानी कक्षा 1 से 8 तक में करीब 80% स्कूलों में बच्चों की उपस्थिति 50 से 75% तक सही हुई है। वहीं 60% माध्यमिक उच्च माध्यमिक विद्यालयों में यह स्थिति है। अगर ऐसी स्थिति बनी रहे तो बहुत जल्द बिहार की शिक्षा व्यवस्था में सुधार आ जाएगी। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे Media Darshan के साथ। अगर ये खबर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर ये खबर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।